Hello friends, welcome back my channel. मैं स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल DEEPAK HELPLINE JOB पर। आज की अपडेट न्यूज़ ये है कि एडिट इंटर कॉलेज के तदर्थ शिक्षकों को बड़ी राहत मिल सकती है। सरकार जल्द ही तदर्थ शिक्षकों को मानदेय दिए जाने के प्रस्ताव पर मार्च में अंतिम निर्णय कर सकती है। शिक्षा विभाग के प्रस्ताव को वित्त से हरी झंडी मिलने के बाद इस दिशा में उम्मीद बढ़ी है। मंत्रिमंडल की होने वाली बैठक में इस प्रस्ताव को मंजूरी मिलेगी। पिछले वर्ष तदर्थ शिक्षकों को नियमित मानदेय दिए जाने का एक प्रस्ताव शासन को भेजा गया था, जिसे विभिन्न स्तरों से मंजूरी के बाद अब वित्त विभाग से भी कुछ शर्तें मसलन सामान्य शिक्षकों की भांति सुविधाएं नहीं दी जाएंगी और न ही ये नियमित शिक्षकों के समकक्ष माने जाएंगे आदि के साथ मंजूरी दे दी गई है। अब शिक्षा विभाग इस प्रस्ताव को कैबिनेट भेजेगा। विदित हो कि एडिट इंटर कॉलेज में TGt और pgt परीक्षा के जरिए माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड की शिक्षकों की भर्ती करता है। कई बार भर्तियों में विलंब होने या किसी वजह से भर्तियों में देर होनी होने की वजह से खाली पदों पर प्रबंध प्रबंधन अपने स्तर से भर्ती कर लेता है। ऐसे तदर्थ शिक्षक समय समय पर भर्ती होते रहे हैं। सामान्य शिक्षक की तरह इनका वेतन भी मिलने लगता है। बाद में इन भर्तियों पर विवाद होता है और कोर्ट में मामला पहुंच जाता है। विवाद बढ़ने की दिशा में सरकार ने रास्ता निकालते हुए ऐसे शिक्षकों को नियमित भी किया गया, उनका तब से वेतन मिल रहा है। आगे लिखा हुआ कि वेतन को लेकर होता रहा है विवाद। नियमितीकरण की तारीख के बाद भी विद्यालय प्रबंधन शिक्षकों की भर्ती करते रहे हैं। ऐसे ही कई शिक्षक वेतन के जरिए के लिए बाद में कोर्ट पहुंचते रहे हैं। इसमें हाई कोर्ट ने समय समय पर अलग अलग फैसले दिए। उनके बाद करीब दो साल पहले मामला सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच, सुप्रीम कोर्ट ने तुरंत आवाज को खत्म करने के आदेश दिए। यही वजह है कि कई जिलों में डीआईओ ने तथा शिक्षकों के वेतन रोक दिए। वेतन रोकने जाने का मुद्दा पिछले दिनों विधान परिषद में भी उठा था और शिक्षक संघ ने इस मुद्दे पर प्रदर्शन भी किया था। तो ये थी आज की न्यूज। ये वीडियो आपको कैसी लगी, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so watching.